हे गाइस welcome back स्वागत है एक बार फिर से poultry Kishaan के यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, मैं आपका दोस्त Deepak कुमार एक बार फिर से आप लोगों का इस चैनल पे हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आपका बहुत प्यार मिला मुझे अपनी मेरी प्रीवियस वीडियो पे, जिसमें मैंने आपको थोड़ा सा बताया कि मैंने मेरी फार्मिंग की स्टार्ट कहाँ से हुई थी, मेरी जर्नी कहाँ से स्टार्ट हुई थी और दो हज़ार बच्चों से मैंने अपने फार्म स्टार्ट किया था और आज मैं आठ हज़ार की पोल्ट्री करता हूँ। तो दोस्तों, उस वीडियो के नीचे बहुत सारे कमेंट्स आए। फिर मैंने उस वीडियो के बाद एक WhatsApp Group मैंने बनाया, तो उसमें मेरे बहुत सारे भाइयों ने, बहुत सारे मतलब बहुत भाई जो है वो बहुत परेशान है यार कि उसको उनको पोल्ट्री फार्म बनाना है और उनको पोल्ट्री फार्म कैसा बनाना है, उसकी डायमेंशन, उसके वो किस दिशा में होना चाहिए और उनको कॉस्ट के बारे में, पाइप कितने इंच का होना चाहिए, मतलब काफ़ी सारी उनकी क्वायरी आई है। बहुत सारे मतलब क्वायरी भी है क्योंकि हर पोल्ट्री फार्मर चाहता है कि यार कम बजट में एक अच्छा फार्म बन जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले कि जब आप पोल्ट्री फार्म बना रहे हैं तो आपको चुनाव करना है कि आपको पक्का पोल्ट्री फार्म बनाना है या कच्चा, ठीक है। तो उसमें भी दो ऑप्शन है दोस्तों। एक ऑप्शन ये है कि आपको जो उसकी फाउंडेशन है वो पक्की रखनी है या फिर वही बल्ली वाला काम करना है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों, मेरे अकॉर्डिंग आप जो अगर चीप एंड बेस्ट तरीका ये है कि आप जो उसकी फाउंडेशन है वो पक्की रखें, चाहे वो पाइप की बना लीजिए, लोहे के पाइप की, चाहे वो ईंट से खड़ी होकर बना लीजिए, ईंट के पिलर दे के बना लीजिए, चाहे वो सीमेंट की बना लीजिए, सीमेंट के पिलर दे के बना लीजिए। तो तीनों में से जो भी आपके क्षेत्र में बेस्ट हो, यानी चीज़ों तीनों चीज़ें में जो भी आपके क्षेत्र में आपको सस्ते में मिल जाए, उससे आप उसकी फाउंडेशन बना लीजिए। तो ये था कि फाउंडेशन आप कैसे बनाएं। दूसरी बात यह है कि बहुत से लोगों को छत का बहुत डाउट होता है कि यार हम अपनी छत कैसे रखें। एक सच्चाई मैं आपको बता देता हूँ, poultry farming में जो कच्ची छतें हैं उनमें बच्चा सबसे ज़्यादा बढ़िया रहता है। मेरी जो चादर है, ठीक है, सीमेंट की चादर है, उसमें क्या है कि तपिश आती है। मैंने बहुत सारा मैनेजमेंट कर रखा है इसलिए क्योंकि मेरी छत कच्ची नहीं है। अगर आपके फार्म की छत कच्ची मिल जाती है आपको फूस वाली, ठीक है, जिसके क्षेत्र में फूस अगर अवेलेबल है, वो अगर आपको मिल जाता है तो दोस्तों उससे बेस्ट चीज़ कोई नहीं है और सस्ते में पड़ जाएगा, ठीक है। अगर आप बांधना जानते हैं सस्ते में पड़ जाएगा। पूरी फाउंडेशन आप लोहे की दीजिए, फार्म की छत या तो आप फूस वाली रखिए या फिर दूसरा ऑप्शन आप सीमेंट की चादर डाल दीजिए, आपको कोई टेंशन नहीं चाहिए। बार बार पन्नी वगैरह का ये आपको हिसाब करना ही नहीं है, आपको सीधा सीधा सीमेंट की चादर डालनी है, डाल सकते हैं। लेकिन आपको अगर थोड़ा सा अपना बजट कम करना है, ठीक है, क्योंकि छत काफ़ी ज़्यादा पैसा खा लेती है और इस छत को रोकने के लिए, मतलब जो सीमेंट की चादर को रोकने के लिए थोड़े से हैवी लोहे का स्ट्रक्चर बनाना पड़ता है और जो उसकी छत है उसमें बहुत सारे पाइप, जो लंबे लंबे पाइप डालने पड़ते हैं जिससे कि चादर रुकेगी, तो वो कच्ची छत में नहीं कर सकते आप। कच्ची छत में तो ये है कि आप फाउंडेशन दीजिए लोहे की, ठीक है, सीमेंट की, ठीक है, या, या फिर आप ईंटों की, और बस टेपर बनाइए और उसमें आप अपना छप्पर टेक दीजिए, ठीक है। तो वो उस वाले फार्म में आपका मुर्गा बहुत बढ़िया पलता है। ये एग्जाम्पल है, आप किसी ही पता कर लेना कि यार आपके पास कच्चा फार्म है, अगर उसका फार्म सही से बना होगा और कच्चा फार्म होगा तो उसकी एवरेज वेट काफ़ी अच्छी जाती है, क्योंकि ठंडा जितना भी चिक्स को कूल और ठंडा मिलेगा तो वहाँ पर उसको वेट गेन करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, वो आराम से वेट गेन कर सकता है। तो ये था कि आपको जो चुनाव है वो कैसे करना है, कच्चा या पक्का। अब एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, बहुत से लोग सोचते हैं कि यार पूरा फार्म कच्चा बना लेंगे और poultry farming स्टार्ट कर देंगे। सबसे देखिए, मैं पैसे वाली बात नहीं कह रहा, अगर किसी के पास पैसे कम हो तो वो बना सकता है, लेकिन जिस किसी के पास पैसा है, ठीक है, बजट है ठीक ठाक और वो फार्म बनाना चाहता है कि इस क्षेत्र में उतरना चाहता है, तो उसको मैं सलाह दूंगा कि आप पक्का फार्म बनाएं, कच्चा फार्म ना बनाएं। कच्चे फार्म में बहुत सारी परेशानी होती है, आग लगना। मेरी एक वीडियो देखोगे आपने, उसमें मैंने एक दिखाया कि कैसे फार्म पर एक दुश्मन ने आग लगा दी, ठीक है। आग लगना और चूहे आना, ऊपर से चूहे करोद देते हैं, खा लेते हैं सारा पूरा छत को, ठीक है, चू जाता है वो, ठीक है। और बीमारियाँ, बीमारियाँ सबसे ज़्यादा कच्चे फार्म में आती हैं क्योंकि उसमें बैक्टीरिया, बैक्टीरिया जो है ना वो एकदम से पनप जाते हैं। पक्के फार्म में ऐसा नहीं होता, पक्के फार्म में सिर्फ ज़मीन तो कच्ची है, बाकी तो सब पक्का है, ऊपर ऊपर सब धो सकते हो, पर आप कच्चा फार्म नहीं धो सकते। आप कच्चे फार्म पे जो फूस है उस पर बार बार नीचे से फव्वारा नहीं मार सकते क्योंकि वो कच्चा है यार, उसको ज़्यादा उसको छेड़ोगे तो वो ख़राब हो जाएगा, तो बैक्टीरिया ज़्यादा पनपते हैं, ठीक है। और दूसरी बात, सबसे मेन बात, अगर आज मैंने इस फार्म में अपने चार लाख रुपए लगा रखे हैं, ठीक है, चार लाख रुपए लगा रखे हैं, चार लाख के चार लाख वो मेरे सेफ है। सपोज करिए आज दो हज़ार बाईस में मैंने एक फार्म बना लिया चार से पाँच लाख रुपए का, तो दो हज़ार पच्चीस तक क्या उसकी वैल्यू आप सोचोगे कि डाउन होगी? नहीं होगी डाउन, उसकी वैल्यू उतनी रहेगी जितनी आज के टाइम में आपने ये फार्म बनाया है। तो एक तरह से आप अपने पैसों को एकत्रित कर रहे हैं, खड़ा तो है, अब से मेरा कम से कम दस से पंद्रह लाख रुपए मेरा यहीं के यहीं का खड़ा है, ठीक है। वैसे तो ये poultry farming मैं बंद नहीं करूँगा, ठीक है। एक सपोज एक एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ, सपोज करिए मुझे काम बंद करना है, ठीक है, काम बंद करना है, मुझे सारा काम समेट के यहाँ से कोई और बिजनेस स्टार्ट करना है, तो क्या होगा कि मैं सारा अपना तामझाम खड़ा खड़ा बेच दूंगा, ठीक है, वो उतना पैसा मुझे दे जाएगा जो आज की डेट में मैंने पैसा इस फार्म में लगाया है। तो ये हो गया। अब दूसरी बात एक चीज़ और है, जैसे कि आपकी कंपनी जो, जो कंपनी होती है सुगना, ठीक है, मैं सुगना स्पेशल सुगना की बात कर रहा हूँ, बाकी कंपनी तो हो जाता है सब कुछ उनमें, ठीक है। सुगना कंपनी क्या करती है, वो पक्के फार्म को ज़्यादा महत्व देती है। उसको पक्के फार्म इसलिए महत्व देती है क्योंकि आंधी तूफान में फार्मर ये नहीं बोलेगा कि मेरे फार्म की छत उड़ गई, पन्नी फट गई या मेरी मेरा फार्म गिर गया, नुकसान हो गया, तो फ़ायदा उसमें क्या कंपनी का नुकसान होता है, ठीक है। तो कंपनी चाह कहती है सुपरवाइजर मैनेजर से कि आप कम से कम जो फाउंडेशन है वो लोहे की लें या पक्की लें, फार्म आप मजबूत देखना है, आप मतलब कच्चे फार्म पे वो नौटंकी करते हैं और जिसकी कोई सोर्स वोर्स हो वो लगा सक लगा कर अपना काम करा लेता है, लेकिन 99% आपको वो मना करेगी कच्चे फार्म पे चिक्स देने की। और अब तो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गई कंपनी क्योंकि उसके पास फार्मरों की कमी नहीं हुई, बहुत सारे फार्मर उसको मिल रहे हैं, तो क्या है कि वो उन्होंने कच्चे फार्म को बिल्कुल मना कर रखा है कि भाई आपका आप कच्चे फार्म पर कॉन्टैक्ट नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए ये चीज़ होगी कि हाँ हम कच्चे फार्म पक्के फार्म का ठीक है सारा फंडा हो गया। अब बहुत से क्वेश्चन मेरे पास आ रहे हैं कि सर हम अगर जाते हैं किसी फार्मर के पास तो वो बोलता है कि यार क्या इस इस बिज़नेस में मतलब क्या पढ़ रहे हो, अपना कोई और काम कर लो, ये बिजनेस बहुत बेकार है।
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि कोई भी अपने ऊपर सरदर्दी लेना नहीं चाहता। सपोज करिए मैं अपने क्षेत्र में बैठा हूँ और कोई आके मेरे पास पूछे, ठीक है, कोई बाहर का पूछेगा तो मैं उसको बता दूंगा, कोई मेरा अड़ोसी पड़ोसी आके पूछेगा कि भैया मैं ये फार्म कर लूँ आके, आप मेरा साथ दोगे, आप मेरे से काम कराओ, मतलब मेरे मेरे फार्म को बनने में मेरी हेल्प करोगे, तो क्या होगा कि मैं उसको थोड़ा सा मतलब डिमोटिवेट करने की कोशिश करूँगा। मेरी बात नहीं है, लेकिन मेरे जैसे बहुत सारे हैं लोग जो ये काम कर लेते हैं कि भैया अगर ये मेरे से पूछेगा बार बार तो मेरा दिमाग चाटेगा, मेरा दिमाग खाएगा, दिन रात यहीं पड़ा रहेगा और और मेरे पे ही ब्लेम कर देगा। दूसरी बात है कि मेरे पे ही ब्लेम कर देगा, अगर कुछ बात आगे बढ़ जाती है, कुछ हो जाता है, मुझसे पोल्ट्री फार्म नहीं समझ नहीं संभलता तो क्या मेरे पे ही ब्लेम कर देगा। इसलिए क्या होता है, अधिकतर फार्मर आपको कह देते हैं कि यार ये काम बहुत ख़राब है, ये मत कर। तो भैया एक बात उनसे पूछना कि भाई अगर ये काम ख़राब है तो आप कैसे टिके हुए हैं इस फील्ड में, ठीक है। आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा तो आप ये छोड़ के बंद करके अपने घर पे बैठ जाइए, ठीक है, इसको बेच दीजिए, टांटा बेरो को जो भी आपने लगा रखा है सब कुछ बेच दीजिए, ठीक है। तो वो उसका आंसर नहीं दे पाएंगे, वो बोलते रह जाएंगे यार बस दाल रोटी चल रही है। दाल रोटी बहुत महंगी है आज के टाइम में, ये ध्यान रखना, ठीक है। वो बोलेंगे दाल रोटी चल रही है, अपना काम में लगे हुए हैं। काम में भाई साहब आदमी वही लगता है जिसको दो पैसा बचता है, ठीक है। दो पैसा बच रहा है तभी तो आप काम में लगे हुए हो। एक फ़ोन आ रहा है। तो दोस्तों ये बात होती है कि जो आज आपके आसपास के फार्मर हैं वो आपको मना करते हैं पोल्ट्री फार्म करने का, ठीक है। तो अब देखिए डिमोटिवेट होने की कोई ज़रूरत नहीं होती है आपको, ठीक है। फार्म बनाना चाहते हैं बनाएं, बिंदास बनाएं। एक और ऑप्शन होता है आपके पास किराए का देने का, ठीक है। अगर आप सपोज करिए आपसे फार्म नहीं संभल रहा, ठीक है, आपसे फार्म नहीं चल रहा, नहीं संभल रहा, उसको किराए का दे दीजिए। आपका पाँच हज़ार बच्चों का फार्म आराम से मेरे हिसाब से महीने का बीस से पच्चीस हज़ार रुपये आपको दे जाएगा, ठीक है, आराम से दे जाएगा। बीस से पच्चीस हज़ार रुपये, तीस रुपये, तीस हज़ार रुपये तक दे सकता है आदमी अगर आपका कोई सही पार्टी फंस गई। मेरे यहाँ चलते हैं, मेरे यहाँ पाँच हज़ार बच्चों के एक लाट के आदमी, समझ लो पाँच हज़ार बच्चों का जो फार्म है उसमें क्या करते हैं कि एक लाट डलवाते हैं वो दो हज़ार बच्चों की और उस पर लेते हैं आठ हज़ार रुपये, ठीक है। अब तीन लाख डल जाती हैं, दो दो हज़ार बच्चे करके इस तरह निकलती रहती हैं, तो आठ आठ हज़ार रुपये उनके एक लाख के मिलते रहते हैं। तो कई मतलब कई कई हज़ार रुपये तक बन जाते हैं लोगों के बिना किसी कुछ करेंगे, मतलब उनको कुछ करना नहीं होता, आराम से फ्री घूमना है, उन्हें फार्म बना के रख दिया, बस मैनेजमेंट करेगा जो फार्म किराए पे लेगा। तो यही होता है दोस्तों, आप अगर फार्म बना भी लेते हैं तो आपको कोई परेशानी होने की दिक्कत नहीं है। देखिए ये माइंड से भूल जाइए। एक, एक और क्वेश्चन आता है यार, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि यार आपका सारा बच्चा मर जाएगा, बहुत बेकार क्वेश्चन है, ठीक है। उस क्वेश्चन के बारे में सोचने से दिमाग ख़राब होता है। ऐसा नहीं है सारा बच्चा कम मरता है, मैं बताता हूँ, सिचुएशन बताता हूँ। कभी बर्ड फ्लू की बीमारी आपके फार्म के आसपास विद इन पंद्रह बीस किलोमीटर के आसपास घूम रही है, ठीक है, उसमें चांस होते हैं कि बर्ड फ्लू के के उसमें आपका बच्चा मर रहा है। गंबोरा, ठीक है, गंबोरा, बहुत सारी रानी खेत, ठीक है, ये ऐसी बीमारियां जिनकी सारी वैक्सीन आती है, ठीक है। मैं तो वैक्सीन करता भी बहुत कम हूँ क्योंकि हमारे क्षेत्र में इस तरह की बीमारी नहीं है। क्या होता है कि अगर आपके क्षेत्र में इस तरह की बीमारी है तो आप इस पर ज़्यादा ध्यान दें, वैक्सीन आप करें, ठीक है। जो नए फार्मर है मैं कहता हूँ कि आप वैक्सीन करें। वैक्सीन के क्या होगा कि आप अच्छा खासा मतलब माइंड जो आपका है ना वो आपका बिल्कुल कूल रहेगा कि हाँ मैंने वैक्सीन की है, मेरा बच्चा मरेगा नहीं, ठीक है। वो वैक्सीन करें, वायरल वगैरह से बचाती है, काफ़ी मतलब हद तक आपका सेफ तरीके से आपका काम करती है, ठीक है। तो ये हो गया आपका फार्मर फार्मिंग से जुड़ा हुआ थोड़ा सा डिटेल। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसी बातें जो आपके माइंड में आपके आस पड़ोसी पूछते रहते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ और है दोस्तों, वो ये है कि बहुत से लोग बहुत से लोग बड़े कंफ्यूज रहे हैं कि यार सर हम अपना फार्म की जो डायरेक्शन है वो कैसे रखें, जो पिलर टू पिलर दूरी कितनी रखें, ऊपर से मतलब ये है कि फार्म में जो स्ट्रक्चर है वो कैसे तैयार करें। बहुत सारे क्वेश्चन है, तो मैं आपको बताता हूँ जो पक्का फार्म बना रहे हैं। देखिए आप पिलर टू पिलर दूरी दस फीट की रखें, ठीक है, दस फीट की दूरी रखें, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि दोस्तों जब क्या होता है कि जब आप फार्म बनाना स्टार्ट करते हैं तो आपके पास जो वेल्डर होता है जो आपको फार्म बताया था वो आपको पूरा गाइड कर देता है, लेकिन कुछ दिमाग आपको लगाना पड़ता है, ठीक है। मेरा भी कुछ ऐसा हुआ है कि मैंने अपना दिमाग लगाया, कुछ लगाया, कुछ पैसा बचाया है, ठीक है। सबसे पहली बात, आप जब भी लोहा लेने जाएँ तो सबसे पहले आप अपने यहाँ के कबाड़ियों के पास घूम लीजिए, ठीक है। सारे कबाड़ियों के यहाँ से घूम लीजिए। उसमें क्या होगा कि अगर आपके पास लक होगा, आपका बाई चांस लक होगा, तो आपको एक अच्छा खासा रेट में पुराना लोहा मिल जाएगा, ठीक है। कुछ पाइप मिल जाएंगे, ठीक है, कुछ चकोर पाइप मिल जाएंगे। इस तरह आप इकट्ठा कर लीजिए, एक नहीं दो तीन कबाड़ी के पास जा जाके इकट्ठा कर लीजिए, हाँ आपको लोहा इकट्ठा हो गया, ठीक है। नया लोहा थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है। मेरे जो पाइप है, मैंने आपसे बताया कि जब मेरे फार्म स्टार्ट हुआ था बनाना तो मैंने पुराना लिया था, मैंने पुराना लिया था। उसमें क्या था कि उसमें जो क्रैक होती, क्रैक थी बीच में, जो क्रैक था, तो वो एक रिजेक्टेड माल होता है कंपनी से, टाटा का माल भी था उसमें, I S I mark लगा हुआ था, ठीक है। तो उसमें क्या है कि उसमें मुझे सस्ता पड़ गया, अट्ठावन रुपये पर के जी का उसमें मुझको लोहा मिल गया, ठीक है। तो वो बहुत बढ़िया रहा मेरे लिए। कहाँ मेरे हिसाब से पैंसठ रुपये पर के जी का लोहा चल रहा था, तो बीस किलो की नाल थी वो, सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस ऐसी नाल थी, वैसे मैक्सिमम अट्ठारह उन्नीस तक जा रही थी। और जो बीस किलो की नाल तो वो एक इक्का दुक्का थी, ठीक है। तो मैंने वो सारा लोहा ले लिया। अब देखा यार मैंने, यार मेरी कॉस्ट जा रही है बहुत ज़्यादा छत बनाने में। अब छत बनाने में कॉस्ट जा रही है, तो मैंने सोचा यार उस कॉस्ट को कैसा कम किया जाए, क्या डाला जाए, कच्चा डाला जाए, पक्का बनाया जाए। फिर कच्चा बना रहा था, कच्चे बनाने के बाद देखो मेरे कोई एक्सपीरियंस था नहीं, कभी छप्पर डाला नहीं। तो क्या हुआ, मैंने सोचा यार एक काम करें, चादर का पता करते हैं सीमेंट की चादर कितनी की मिल रही है। तो नई चादर थी साढ़े पाँच सौ छः सौ रुपये की, ठीक है। अब मैं गया घूमता घूमता मैंने सारा क्षेत्र घूम लिया, ठीक है। दो जगह मुझे पुरानी चादर मिल गई। दुकान वाले क्या है कि एक ये टेंडर ले लेते हैं, जैसे कोई फार्म बेचता है या कुछ भी कोई कोई सरकारी प्रोजेक्ट होता है तो वहाँ से वो चादर उतार लेते हैं। तो कुछ थोड़ी सी क्रैक व्रैक हो जाती हैं, कुछ छेद वेद होते हैं, तो वो आपको हाफ प्राइस में मिल जाती हैं। तो मेरे को पड़ी वो तीन सौ बीस रुपये की यहाँ पे, मतलब मेरे फार्म पे वो उतार के गया तीन सौ बीस रुपये की एक चादर पड़ी, दस फीट की, साढ़े तीन फुट उसका चौड़ाई होती है और दस फीट उसका लंबाई होती है। तो मेरे को बहुत एक लाख रुपये कम से कम बच गया, एक लाख रुपये मेरा मैंने उससे बचाया। फिर फिर क्या मैंने जाली का जो चैन होता है तो मैंने हैवी ना लगा के एक मुर्गा जाली लगा ली। मुर्गा जाली जो होती है जो हल्के वाले तार की होती है। अब बहुत से लोगों को इसमें कन्फ्यूजन रहती है यार बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है, एक साल में, दो साल में, तीन साल में, पाँच साल तक कहीं नहीं जाएगी दोस्त।
ये बात डेफिनेटली है, पाँच साल तक कहीं नहीं जाएगी, बट उस पर पानी नहीं लगना चाहिए, आपकी जाली पे पानी नहीं लगना चाहिए, वो कहीं भी नहीं जाएगी। अगर पानी लगेगा तो आपका तो समझ लो कि आपने हैवी से हैवी जाली लग दी, वो भी ख़राब हो जाएगी। तो पानी लगे लगेगा नहीं तो आपकी जाली वो सेफ रहेगी। और अधिकतर आपके जाली पे जो है ना वो पाल लगा रहता है, तो वो कहीं जाती नहीं है। अब उसमें एक थोड़ा सा एक क्वेश्चन होता है दिमाग में, आज मेरी किसी भाई से बात हो रही थी कि यार वो उसमें जो जानवर वानवर है वो टक्कर मार के उसको फाड़ देंगे, नहीं फाड़ पाएंगे, बहुत ही मजबूत जाली है। मैं ही अगर सीधा टकरा गया, गाड़ी लेके घुस गया तो भी नहीं टूटेगी वो जाली, क्योंकि बहुत ही महंग, ऐसे नहीं कि वो ऐसी हल्की सी लगा दी, वो तार में तार लपेट के जाली बनाई जाती है, मुर्गा जाली, ठीक है। वो स्पेशल मुर्गे के लिए ही डिज़ाइन की गई, मुर्गे फार्म के लिए डिज़ाइन की गई है। अगर इतने बड़े फार्म की मैं जाली लूँगा तो कम से कम एक लाख रुपये तक की कॉस्ट पहुँच जाएगी। वहीं मेरी जाली पच्चीस से तीस हज़ार रुपये में काम हो गया था। तो बहुत ही अच्छा मतलब बजट के साथ जहाँ जहाँ आपको आपको मतलब पैसा खर्च करना है वहाँ पर पैसा खर्च कीजिए, और जहाँ पर आपको प्राइस कम करनी है, जैसे कि जाली वगैरह प्राइस कम करते गए। तो अब आपकी बात आती है कि कहाँ पैसा लगाना है, मैनेजमेंट, ठीक है। सबसे ज़्यादा आप पैसा लगाएं मैनेजमेंट पे, ठीक है। फॉगर लगाएं अपने फार्म के, ठीक है, स्प्रिंकल लगाएं, ठीक है, अपने फार्म के चारों तरफ पर्दा लगाएं, साइड पंडाल लगाएं, ठीक है, कूल, उसको फार्म को कूल करने के लिए फ़ैन लगाएं, बड़े बड़े कूलर लगाएं, ठीक है, बड़े बड़े फ़ैन आते हैं पचपन इंच के, वो लगाएं। तो मैनेजमेंट जितना करोगे वो आपको डबल देगा। आपने सपोज करिए पचास हज़ार रुपये मैनेजमेंट में खर्च कर दिए, तो वो आपका एक लाख रुपया आपके पास रिटर्न होना है, फार्म से होना और एक लाख में रिटर्न होना है। क्योंकि अगर ये समझ लेना कि आप उसको फार्म को कूल रख रहे हैं, मैनेजमेंट दे रहे हैं, मैनेजमेंट पैसा लगा रहे हैं, ठीक है, तो आपका वो पैसा कहीं गया नहीं, वो आप ही के पास है, वो पोएट्री आपको वापस करके देगी, वो पैसा आना है, ठीक है। जहाँ पैसा है वहाँ पैसा लगाएं, जहाँ पैसा लगाने वाली बात है, ठीक है। हम तो यार कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बेचारे मैनेजमेंट के लिए पैसा उनके पास नहीं होता, क्या होता है कि धीरे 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 वो कैसे तैसे करके मैनेजमेंट करते हैं, अपना लक्का लगाते हैं कि यार चलो ठीक है नेक्स्ट बैच में कर लेंगे। अगर आपके पास पैसा है तो फार्म की छत में ना लगा के, जाली में ना लगा के, ठीक है, फार्म मजबूत बनाए, ऐसा नहीं है कि मैं कह रहा कच्चा बनाए, मजबूत बनाए, ठीक है, पर ऐसा बनाए कि आपका आठ दस आठ दस साल बीस साल तक कहीं ना जाए। और जाली वाली तो ये है कि आप एक दो साल में, दस तीन साल में जब फार्म फार्म आप सीख जाओगे, फार्मिंग सीख जाओगे तो खुद ही चेंज कर लोगे यार, ठीक है। तो उसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं होती। मेरे आज भाई से एक बात हुई थी, जाली वाली बात मैंने उनके लिए बोली कि उनको समझाई भाई जाली आप ऐसे लीजिए, ऐसे नहीं ऐसे कर लीजिए, ठीक है। तो वो समझ गए, शायद लगा लेंगे, शायद वो बोल रहे हैं कि यार ठीक है मैं आप वो मुर्गा जाली लगा लूँगा। तो उनके पास भी कन्फ्यूजन था, मैंने उनको यही समझाया कि आप मैनेजमेंट पे उनका अपना पैसा लगाएं, मैनेजमेंट बहुत अच्छा होता है। मैनेजमेंट अगर अच्छा दोगे तो कंपनी का बच्चा अच्छा पलेगा, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। जहाँ दस रुपये ग्यारह रुपये, वहाँ बारह बारह पंद्रह पंद्रह रुपये तक लोग ले रहे हैं। मुजफ्फरनगर साइड में, जो मुजफ्फरनगर साइड के हमारे जो किसान दोस्त हैं, किसान मित्र हैं, जो फार्मिंग कर रहे हैं, वो भाई साहब पंद्रह पंद्रह रुपये तक का जीसी बनवाती हैं अपनी। पंद्रह रुपये जीसी, आप समझ रहे हो पंद्रह रुपये कितना होता है। अगर आपका माल सौ कुंटल हो गया, सपोज करिए सौ कुंटल माल हो गया, छः हज़ार बच्चा पड़ा है, तो आप लगा लीजिए आपका पैसा कितना गया, ठीक है, डेढ़ लाख रुपये होता है। डेढ़ लाख रुपये पैंतीस दिन में कमाना वो भी मैनेजमेंट से। उसमें समझिए पचास हज़ार तो आपका मैनेजमेंट का वापस आ गया, ठीक है। मैनेजमेंट का सामान जो लगा हुआ वो आपके फार्म पे ही लगा हुआ है, वापस आ गया ना, एक लाख रुपये वैसे ही मिल गया। तो यार मैनेजमेंट पे पैसा लगाएं यार, ठीक है। तो ये थोड़ी सी आज थोड़ी सी आपको मैंने कुछ advice दी है जो आपके काम की है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और हमारा WhatsApp group ज्वाइन करना ना भूलें, जिससे कि हमारे बहुत सारे किसान मित्र मेरे दोस्त कुछ जुड़े हुए हैं जो आपको थोड़ी बहुत advice देते रहते हैं। मैं भी उसमें आता रहता हूँ, थोड़ा सा टाइमिंग के साथ मेरा आना बहुत कम होता है, ठीक है। तो लेकिन वहाँ पर बहुत सारे बहुत बहुत धुरंधर जो किसान भाई वो भी हैं जो कि आपको advice देते हैं कितने मेडिसिन लगानी है, क्या करना है, कैसे करना है, तो आपस में आदान प्रदान चलता रहता है। तो WhatsApp group ज्वाइन करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।